दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जानेंगे pm kisan रिलेटेड बहुत सारे इंपॉर्टेंट बात। तो अगर आप भी pm kisan का बेनिफिशियरी हो, आप भी pm kisan का जो पैसा है उसको लेते हो, तो ये वीडियो देखना आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि ऐसा भी हो सकता है बाद में आपका जो pm kisan का पैसा मिलना वो बंद हो जाए। तो क्या ऐसा करना पड़ेगा ताकि आपका pm kisan का जो पैसा है मिलता ही रहे, तो क्या काम करना होगा, pm kisan का गाइडलाइंस क्या है, तो सबके बारे में आज हम डिटेल्स में जानेंगे। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को आप देखते रहिए। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को शुरू करते हैं। तो सब देख सकते हो मैं अभी pm kisan का जो ऑफिशियल वेबसाइट है यहाँ पर आ चुका हूँ। तो फ्रेंड्स pm kisan रिलेटेड मैंने बहुत सारा वीडियो बनाया है, अगर आपने वो सारे वीडियो नहीं देखा है तो आपको आई बटन पे एंड डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, तो सभी वीडियो को आपको देख लेना है। तो पिछले जो वीडियो है उसमें मैं बताया था pm kisan का जो बेनिफिशियरी है उन सभी को केवाईसी करना पड़ेगा, अगर केवाईसी नहीं करेगा तो नेक्स्ट किस्त का जो पेमेंट है उसको नहीं दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हो eKYC is mandatory for PM Kisan registered farmers, please contact nearest CSC centre for biometric authentication. Aadhaar based eKYC through OTP authentication has been temporary suspend. Decline of eKYC for all the PM Kisan beneficiary has been extend till 31 May 2022। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर क्या लिखा गया है मैं अभी आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर लिखा गया है pm kisan का जो ई के वाई सी है सभी के लिए मैंडेटरी है, जो भी लाभार्थी pm kisan का पैसा लेते हैं उन सभी को pm kisan का ई के वाई सी करना पड़ेगा। एंड एक और बात यहाँ पर बोला गया है, जो आधार बेस्ड ई के वाई सी सिस्टम था, जो फार्मर कॉर्नर में एक ऑप्शन था ओ टी पी वेरीफाई करके आधार रजिस्टर्ड मोबाइल पे जो ओ टी पी आता था उसको वेरीफाई करके आप pm kisan का केवाईसी इजीली घर बैठे कंप्लीट कर पाते थे, लेकिन टेम्पोररी देखिए इसको सस्पेंड कर दिया गया है। अभी आपके सामने सिर्फ एक ही ऑप्शन रखा गया है जो csc सेंटर। तो csc सेंटर पे जाके आप pm kisan का केवाईसी कर सकते हो। तो देखिए यहाँ पर CSC सेंटर बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन, तो csc सेंटर में विजिट करना होगा एंड उसके बाद आपका बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन कराना पड़ेगा, तभी जाके pm kisan का केवाईसी सक्सेसफुल होगा एंड आपका जो पैसा है pm kisan का कंटिन्यू मिलते ही रहेगा। तो csc सेंटर कहाँ पर है आपको कैसे पता चलेगा, तो देखिए उसके लिए भी मैं आपको हेल्प करूंगा। देखिए फ्रेंड्स मैंने एक वेबसाइट को ओपन करके रखा है find my C S C dot N I C dot in, ये सभी गवर्नमेंट का साइट है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पर आने के बाद देखिए फ्रेंड एक बार village wise C S C, near by C S C, state wise है, तो जो भी माध्यम से आप यहाँ पर सर्च करना चाहते हो तो यहाँ पर सर्च कर सकते हो। एंड टोटल इंडिया पे देखिए अभी 3 लाख के आसपास कॉमन सर्विस सेंटर यानी csc सेंटर है। यहाँ पर देखिए थर्ड पॉइंट पे जो लिखा गया है बहुत सारे लोगों का जो pm kisan का ekyc है वो डिक्लाइन है एंड बहुत सारा लाभार्थी pm kisan का है जो अभी तक केवाईसी कंप्लीट नहीं कर पाए, तो इसीलिए जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उन्होंने डेट को एक्सटेंड कर दिया है। थर्टी फर्स्ट मई यहाँ पर आपको टाइम दे दिया गया है। आपके सामने 20 दिन के आसपास है, तो इस 20 दिन के अंडर आपको केवाईसी कंप्लीट कर लेना होगा, अदरवाइज आपको जो pm kisan का पैसा है वो मिलना बंद हो जाएगा। आप चेक कर सकते थे, लेकिन अभी आपको csc सेंटर पे जाके पता करना पड़ेगा। तो देखिए फार्मर कॉर्नर के अंडर एक ऑप्शन है बेनिफिशियरी स्टेटस, तो यहाँ पर जाके आप अपना स्टेटस भी देख सकते हो। तो फ्रेंड्स अभी मैं बात कर लेता हूँ जो csc ऑपरेटर है, जो csc संचालक है, वो किस तरह से अपना केवाईसी कंप्लीट कराएगा कस्टमर का। तो मान लीजिए कोई भी कस्टमर आपके पास आया है, तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर csc लॉगिन है, csc लॉगिन करना पड़ेगा। एंड उसके बाद देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर welcome to csc user है, तो यहाँ पर लॉगिन करते देखिए यहाँ पर फ्रेंड बायोमेट्रिक आधार ऑथेंटिकेशन, तो यहाँ पर क्लिक करके आप अपना कस्टमर का केवाईसी कंप्लीट कर सकते हो। तो यहाँ पर बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन करना होगा, आपके पास मंत्रा या मॉर्फो डिवाइस होना चाहिए। फिलहाल के लिए स्टार्टेड डिवाइस pm kisan में वर्क नहीं कर रहा है। अगर मॉर्फो से करोगे तो सबसे अच्छा होगा, मॉर्फो डिवाइस यहाँ पर अच्छे से अभी काम कर रहा है। अगर मॉर्फो डिवाइस सेटिंग करने में आपको कोई प्रॉब्लम आ रहा है, comment बॉक्स में comment कर सकते हो, मैं उसका भी सॉल्यूशन वीडियो लेकर आ जाऊंगा। करना पड़ेगा फ्रेंड्स, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा एंड जो इस video है इसको लाइक करना पड़ेगा। तो थोड़े बहुत लाइक मैं आप लोगों से आशा करती हूँ। इसी तरह से बायोमेट्रिक के माध्यम से आपको केवाईसी कंप्लीट कराना पड़ेगा। एंड जो भी कस्टमर है मैंने उनको भी बता दिया है कहाँ पर csc सेंटर मिलेगा, किस तरह से फाइंड करना होगा। एंड फिलहाल के लिए मैंने पहले ही बोल दिया है जो ई के वाई सी सिस्टम था ओ टी पी बेस्ड, उसको अभी सस्पेंड कर दिया गया है। तो ओ टी पी सिस्टम में कुछ दिक्कत आ रहा था, इसलिए डिपार्टमेंट ने इसको सस्पेंड कर दिया है। तो अभी आपके लिए एक ही ऑप्शन है, सिर्फ csc। तो, तो csc VLE के लिए एक बहुत ही गुड न्यूज़ है, क्योंकि pm kisan का इतने जिम्मेदारी का काम आपको दिया गया है एंड आप सही से बहुत खूबी से आपका काम को कंप्लीट कीजिए, कोई फ्रॉडुलेंट एक्टिविटी मत कीजिए। गाइडलाइन से उसको फॉलो करके आप कस्टमर का केवाईसी कंप्लीट करते रहिए, तो कस्टमर को भी हेल्प होगा, आपको भी यहाँ पर कुछ अर्निंग हो जाएगा। एंड गवर्नमेंट का जो सर्विस है धीरे धीरे सभी csc को दिया जा रहा है। फिलहाल pm kisan का सभी काम अभी csc कर पा रहा है, जैसे कि न्यू रजिस्ट्रेशन यहाँ पर हो रहा है, किसी का आधार नंबर गलत है, आधार का नेम गलत है, तो यह सब सही कर पा रहे हो। उसके बाद देखिए बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन आप कर पा रहे हो। तो लगभग pm kisan का सभी काम अभी csc को दे दिया गया है।
तो आप अच्छे से अपने काम को कंप्लीट करते रहिए। तो अगर कोई दिक्कत है या pm kisan रिलेटेड कुछ आपको जानना है तो मेरे वीडियो के comment बॉक्स में आइए एंड comment कीजिए, मैं इस comment का आंसर ज़रूर आपको दूंगा। तो फ्रेंड्स, आज की इस video में यही आपको बताना था। ये video कैसा लगा है comment करके ज़रूर बताइए। अगर अच्छा लगा है तो इस video को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं एक नेक्स्ट video में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।